Welcome back to my channel. और आज हम बात करने वाले हैं butterfly valve के बारे में। जो वाटर का butterfly valve है वो काफ़ी लीक है, काफ़ी बहुत ज़्यादा पानी आ रहा है और उसकी सील चेंज करेंगे। तो सील किस प्रकार से चेंज करते हैं उसके बारे में तो बताया हूँ, लेकिन प्रैक्टिकली जो है सील चेंज का वीडियो नहीं है, तो इसलिए जो मैं आज आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा, क्योंकि उसमें आप यदि ध्यान नहीं देंगे तो क्या होता है, उसका अलाइनमेंट आउट हो जाता है। यदि अलाइनमेंट आउट हो रहा है तो उसको किस तरह से एडजस्ट करते हैं वो भी मैं बताऊँगा। तो यहाँ पे फ़िलहाल जो जो सील चेंज करने के लिए जो इसको butterfly valve को पूरा निकालना पड़ेगा। ये ढाई सौ डाया का butterfly valve होता है और तीन सौ का भी चेंज करेंगे या दो सौ का करेंगे, प्रोसेस सेम है, कोई डिफरेंस प्रोसेस नहीं है। तो यहाँ पे फ़िलहाल आपको मैं दिखाता हूँ। पहले तो butterfly valve पूरा उतारना है, जो उसके माइक्रो स्विच के कनेक्शन है उसे भी खोलने हैं, प्रेशर की पाइपें खोलनी है, उसके बाद butterfly valve को बाहर निकाल लेना है, उसके बाद जो उसको पूरा ओपन करना है, उसके बाद ही सील डलेगा। सही जानकारी के लिए आप पूरा वीडियो देखिएगा, आपको क्लियर जानकारी मिलेगा। यदि आप आधा में छोड़ के जाएंगे तो आपका जो जानकारी अधूरी रहेगी। और यहाँ पे जैसे वाटर डोजिंग करते हैं तो यहाँ पे हॉपर में पानी आता है और यहाँ पे देखिए इस साइड से भी लीकेज है और इसके अपोजिट साइड यानी एक्सकेवेटर साइड से भी लीकेज है। और तो यहाँ पे जैसे वाटर डिस्चार्ज होगा बंद हो जाएगा, तो यहाँ पे जिसकी सील कट जाती है तब ऐसा होता है। और ये सील डलेगी और यहाँ पे सील डालने के लिए इसको पूरा ओपन करके उतारना है। तो इसके जो भी बोल्ट लगे हैं चार छः आठ जो भी इस, इसका है फ्लैंज का बोल्ट, इसको पूरा खोल लेना है। और इसमें टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा यदि आपका सिस्टमेटिक काम करेंगे। यहाँ पे डाया देख सकते हैं दो सौ पचासी है सील का। और यह जो butterfly valve है बाहर आ गया है, तो यहाँ पे इसकी पैकिंग निकाल लेंगे क्योंकि अच्छे से निकालना है, दोबारा यूज करना है। और यहाँ पे एलंकी बोल्ट खोलने हैं इसके जितने भी एलंकी लगे हैं, और कुछ एलंकी बोल्ट बैक साइड में है वो आगे बताऊंगा मैं। तो यहाँ पे सभी एलंकी बोल्ट को खोल लेना है। और यहाँ पे एलंकी बोल्ट को खोलने के बाद इस तरह से इसका एक फ्लैंच साइड हो जाएगा। अब इसको पलट लेना है और एक्सीवेटर जो कसा होता है उसके दो स्क्रू और यहाँ पे लगे होते हैं एलंकी बोल्ट, उसे भी खोल लेना है। और इस प्रकार से इसको उठाएंगे तो ये अलग हो जाएगा। और यहाँ पे जब इस ये अलग हो जाएगा तो ये इसको जब एक्सीवेटर को खींच के बैक साइड ले जाएंगे तो वो भी अलग हो जाएगा। तो यहाँ पे जिस पोजीशन में हम अलग करेंगे उसे घुमाना नहीं है, उसी पोजीशन में बैठाना है। इस प्रकार से जब डिस्क बाहर आ जाएगा तो इसमें इस प्रकार से इसको सील को प्रेस करेंगे तो बैठेगा। और ये सील देखिए ओल्ड सील पूरी कट गई है, अब नई सील लगाएंगे तो वाटर लीकेज बंद हो जाएगा। ये जहाँ पे बूस्ट चलता है वहीं पार्ट कटता है। तो यहाँ पे इस प्रकार से इसको दबाएंगे तो इसमें आराम से बैठ जाएगा और इसको इस प्रकार से इसमें ऑयल या ग्रीस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जो डिस्क में है पूरी सील बैठाने के बाद वापस से उसको इसका बूस्ट जो है दोनों साइड का लगाने के बाद इसको वापस से रख देना है। तो इस प्रकार से रखने के बाद यहाँ पे देखिए डिस्क उल्टा है तो इसको उस कंडीशन में रखना है, इस कंडीशन में। यदि उल्टा डिस्क हम रख रख देंगे तो क्या होता है, उस साइड से ज्वाइंट होता है, वो ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। अभी यहाँ पे देखिए एक्सीवेटर हम उसी प्रकार से बैठा रहे हैं जिस प्रकार से हमने निकाला है। यदि उसकी जो झीरी है, एक झीरी भी हम बदल देते हैं तो हमको अलाइनमेंट फिर से मिलाना पड़ेगा। अलाइनमेंट किस प्रकार से मिलाते हैं वो भी आगे मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पे फ़िलहाल तो इसके से जितने भी हमने पेंच खोला है उस पेंच को लगा लेना है, पैकिंग लगा लेना है और वापस से यहाँ पे लगा लेना है। यदि आपको अलाइनमेंट चेक करना है तो भी आपको बताऊंगा, क्योंकि अलाइनमेंट चेक करने के लिए आपको कसना नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो हम लगा रहे हैं तो हमारा अलाइनमेंट तो आउट है नहीं, हमने उस चीज़ का ध्यान रखते हुए लगाया है, इसलिए हम इसको प्रॉपर लगा लिए हैं। अब आपको मैं अलाइनमेंट चेक करने के लिए बताता हूँ किस प्रकार से अलाइनमेंट चेक करते हैं।
यदि हमको एडजस्ट करने की बात होगी तो किस कंडीशन में होगी, जो इसका डिस्क लगा है तो मान लीजिए इस साइड से जो इसका डिस्क है थोड़ा सा ऊपर जा रहा है, यानी ऊपर जा रहा है, यानी ये जो पॉइंट है इस साइड को ज़्यादा घूम के आ रहा है, यानी ये डिस्क ऊपर जा रहा है, तो हमें क्या करना होगा, इसको नीचे करने के लिए इसको लूज करना होगा। इसको लूज करेंगे तो इस साइड का डिस्क जो है वो नीचे जाएगा, यानी यहाँ पे जो अलाइनमेंट में आ जाएगा जीरो जीरो, तब हमको इसको करके यहाँ पे इसको चकनट से फिक्स कर देना है। यानी इस साइड का ऊपर तो है तो उस साइड का नीचे ऑलरेडी है, लेकिन उस साइड का जब ऊपर उठ रहा है इस साइड का यदि नीचे है तो उसके लिए हमको जस्ट अपोजिट करना है। लेकिन कभी क्या होता है जो यहाँ पे इसके बीच में इसको जो फिक्सिंग के लिए होता है तो इसकी जो झिरी लगी होती है वो कट जाती है, जो ये सिलेंडर है वो फिक्स रहता है, लेकिन जो इसकी झिरी कटने की वजह से प्ले हो जाता है तो उसमें जो जीरो जीरो नहीं रुकता है। वैसे कंडीशन में कभी एक झिरी को हम छोड़ के एक्स मतलब अपोजिट में बैठा के और उसके बाद यहाँ से एडजस्ट कर देते हैं तो क्या होता है वो हंड्रेड परसेंट तो नहीं खुलता है, लेकिन जो है क्लोजिंग हमको हंड्रेड परसेंट मिल जाता है। तो इस प्रकार से इसको हम एडजस्ट में यूज करते हैं। ये एडजस्टर तब तभी काम करता है जब हमको इस गेट को जीरो जीरो बंद करना हो, क्योंकि क्लोजिंग हमारा जीरो जीरो होना चाहिए, नहीं तो जो वेस्टेज होगा, जो मटेरियल होगा वो बिल्कुल रुकेगा नहीं। ये जो माइक्रो स्विच होते हैं इसीलिए होते हैं कि जो गेट क्लोज होगा उसके बाद ही ऑपरेटिंग होगा, नहीं तो होल्ड रहेगा। तो फिलहाल एक ही माइक्रो स्विच है, वो सीमेंट में है, वाटर में नहीं लगा है, और क्योंकि सीमेंट ज़्यादा जाने से ज़्यादा प्रॉब्लम है, वाटर किसी कंडीशन में ज़्यादा जाएगा तो पता चल जाएगा, यदि सीमेंट थोड़ा थोड़ा ज़्यादा चला जाता है तो पता नहीं चलता है, इसलिए सीमेंट वाले पे लगा है, इस पर नहीं लगा है।
तो इस प्रकार से जो सील चेंजिंग का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गया और यहाँ पे वाटर डोजिंग करने के बाद भी लीकेज बंद हो गया। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। धन्यवाद।